स्पीकर सर आपने मुझे सदन में बोलने का मौका दिया इसका मैं बहुत-बहुत अभारी हूँ धन्यवाद कल प्रधानमंत्री जी ने अपने भाशन में विपक्ष के बारे में बोला था कि विपक्ष अंदोलन की बात कर रहा है मगर जो क्रिशिक आनून है उनके कॉंटेंट के बारे में और उनके इंटेंट के बारे में विपक्ष नहीं बोल रहा है तो मैंने सोचा आज प्रधानमंत्री जी को खुश करें खुश करें और जो तीन किसान के बिल है ख्यर्टी के बिल है उनके कॉंटेंट का और इंटेंट का बात करें बज़ट पर बोलेंगे भजट पर बोलेंगे आप शानत हो जाईए फिर किसान का मुद्ध भी बजट का मुद्ध है आप उनका आदर कीजिए तो तो बात है कि इन तीनों कानूनों का कानून और इंटेंट क्या है तो पहले कानून का कानून क्या है कि कोई भी व्यक्ति देश में कहीं भी कितना भी आनाज सबजी फल खरीद सकता है जितना भी खरीदना चाहता है खरीद सकता है तो अगर अगर खरीदी देश में अनलिमिटेट खरीदी होगी तो मंडी में कौन जाएगा मंडी में कौन जाके खरीदेगा तो पहले कानून का कॉन्टेंट मंडी को खतम करने का है इसका लक्ष मंडी को खतम करने का है दूसरे कानून का कॉंटेंट क्या है कि बड़े से बड़े उद्योग पती जितना भी अनाज जितना भी फल जितनी भी सबजी स्टॉर करना चाहते हैं वो स्टॉर कर सकते हैं कोई लिमिट नहीं जितना वो होट करना चाहते कर सकते हैं कि दूसरे कानून का content essential commodities Act को कतम करने का कि दूसरे कानून का content जमा खोरी को unlimited तरीके से हिंदुस्तान में चालू करने का अब तीसरा भी कानून है तीसरा कानून का कॉंटेंट तीसरा कानून का कॉंटेंट जब एक किसान हिंदुस्तान के सबसे बड़े उद्योग पती के सामने जाकर अपने अनाज के के लिए अपने सब्जी के लिए अपने फ़ल के लिए सही दाम मंगे तो उसे अदालत में नहीं जाने दिया जाएगा तीसरे कानून का कॉंटेन आपको याद होगा सालों पहले फ्रामिली प्लैनिंग का एक नारा था आपको याद होगा हम दो हमारे दो अब मैं इंटेन्ट की बात करता हूँ कानून के इंटेन्ट की बात आज क्या हो रहा है जैसे कोरोना दूसरे रूप में आता है वैसे ही या नारा दूसरे रूप में आया है आज इस देश को चार लोग चलाते हैं हम दो और हमारे दो जैसे उस टाइम उस टाइम नाम सब जानते हैं नाम सब जानते हैं आप बोलो हम दो हमारे दो यह किसकी सरकार है हम दो हमारे दो की तो पहले कानून का intent बताता हूं आप आसन को संबोदीत करें पहले कानून का इंटेंट कि हमारे दो मित्रों में से एक जो सबसे बढ़ा मित्र है उसको पूरे हिंदुस्तान के अनाज फल और सब्जी को भेचने का अधिकार अ bit पहले पहले कानून का इंटेंट अब्यार्स कि नुकसान किसका होगा नुक्सान छोते भी अपारियों का होगा अब नुकसान जो लोग मंडी में काम करते हैं लागों लोग Few का होगा अब चलिये दूसरे कानून की इंटेंट की बात करते हैं दूसरे कानून का इंटेंट दूसरे मित्र की मदद करने का है दूसरे मित्र को पूरे देश में अनाज फल और सब्सक्राइबरिश का मनोपली में जारी है आज दूसरे मित्र चालेश प्रतिशाद हिंदोस्तान का अनाच अपने साइलों में रखता है यह कॉंग्रेश पाइची प्रदान संत्री कहते हैं सर में आये अप्षिन मैं अदक्षी आपको करना चाता हुए प्रदान मंत्री कहते हैं ति मैंने ऑप्षिन दिया है हाँ आपने ऑप्षिन दिया है तीन ऑप्षिन दिये है पहला ऑप्षिन भूप दूसरा ऑप्षिन बेरजगारी तीसरा ऑप्षिन आदब अत्या यह तीन ऑप्षिन आपने दिये हैं अब देखिए मामला क्या है मामला ये है कि हिंदुस्तान का सबसे बड़ा बिजनस सबसे बड़ा वियकार एग्रिकल्चर का है 40 प्रतिशद अबादी इससे जीती है 40 लाग करोर रुपे का धंदा है दूसरे कानून का इंटेंट है कि एक वियक्ति को आप पूरे देश की अनाज की स्टॉरिंग की मनौपली दे दो और जब किसान अपने अनाज के लिए सही दाम मांगने जाएगा तो जिसके पास स्टॉरिज की मनौपली होगी वो मारकेट में अनाज डालेगा और किसान से कम से कम पैसे में खरीद करेगा कि इस देश की जो रीड की हटी है किसान मजदूर चोटे दुकांगार वियापारी उस रीड की हटी को पौर के तुकड़े तुकड़े करके तो मित्रों को दे दू सर आपने माइक बंद कर दिया, माइक बंद कर दिया, तर आपने सर, इस से होगा क्या, जब ये कानून लागू होंगे, तो जो इस देश के किसान है, इस देश के मजदूर है, छोटे वियापारी है, इनका धंदा बंद हो जाएगा, इन में से किसानों की खेट चली जाएगी, किसान को सही दाम नहीं मिलेगा, छोटे दुकानदारों की दुकान बंद हो जाएगी, और सिरफ, सिरफ दो लोग, हम और हमारे, हम दो और हमारे दो इस देश को चलाएगे, हिंदुस्तान का फूट सिक्योरिटी का सिस्टम है, वो नश्ट हो जाएगा, और पहली बार, सालों बाद एक बार, फिर पहली बार, हिंदुस्तान के लोगों को भूख से मरना पड़ेगा, रूरल एकोनमी नश्ट हो जाएगी, और ये देश रोजगार नहीं पैदा कर पाएगा, ये नई चीज नहीं है, ये आप मत सोचिए, कि ये नया अटेम्ट है पहला, अटेम्ट है ये पहला नहीं है, ये काम प्रधान मंत्री ने, हम दो हमारे दो के लिए, पहले नोट बं बंदी में शुरू किया था, पहली चोट नोट बंदी थी, आइडिया किया था, गरीबों से, किसानों से, मज़दूरों से उनका पैसा लो, बैंक में डालो, और हम दो हमारे दो के जेम में डालो, स्माल मीडियम सेक्टर को खतम कर दिया, किसानों को बर्बाद कर दिया, वहाँ नहीं रुके, फिर गए, जी एस्टी, गपर्सिंग टैक्स, पाँच अलग अलग टैक्स, और फिर से, उन्ही बिचारों पर आक्रमन, उन्ही किसानों पर, उन्ही मज़दूरों पर, उन्ही वियापारियों पर आक्रमन, फिर करोना आता है, करोना के समय, मज़दूर चिला चिला के कहते हैं, हमें बस का टिकेट दे दीजिए, हमें ट्रेन का टिकेट दे दीजिए, नहीं नहीं नहीं, तुम्हें नहीं मिलेगा, तुम पेडल घर जाओगे, मगर टैक्स माफ जरूर तो पहले नोटबंदी फिर जी एस्टी फिर करोना के समय उन्हीं चार पाँच दस लोगों को पूरा वा पूरा कर्जा माफ दस लाग करोर रुपे हैं जो भी ताब कर्जा माफ मगर हुआ क्या हिंदुस्तान हिंदुस्तान का रोजगार का जो सिस्टम है जो स्मॉल और मीडियम इंडिस्ट्री है वो खतम हो गई आज ये देश रोजगार नहीं पैदा कर सकता है सिद्धी सी बात और आज नहीं कल भी ये देश रोजगार नहीं पैदा कर पाएगा क्योंकि आपने इस देश की रीड की हड़ी तोड़ दी है किसान की मज़दूर की चोटे दुकानदार की स्मॉल मीडियम बिजनस की रीड की हड़ी तोड़ दी है मगर ये मत समझिये कि एक किसानों का अंदोलन है ये किसानों का अंदोलन नहीं है आपको बात अभी समझ नहीं आई है ये देश का अंदोलन है और ये किसान सिर्फ रास्ता दिखा रहा है किसान अंदेरे में टॉर्च दिखा रहा है और एक अवाज से ये पूरा देश उठने वाला है पूरा देश एक अवाज से हम दो हमारे दो के खिलाफ उठने जा रहा है और ये याद रखिए मैं कह रहा हूँ लिक के ले लीजिए आप सोचते हो कि हिंदुस्तान के किसान को मजदूर को छोटे दुकांदार को अपने पैसे से अपने धन से परे कर सकते हो ये आप सोचते हो आप ये सोचते हो आप लिक के ले लो मुझसे किसान एक इंच पीछे नहीं हटने वाला है किसान आपको हटा देगा मजदूर आपको हटा देगा छोटा दुकांदार आपको हटा देगा अगर वो पीछे एक इंच नहीं हटने वाला आपको कानून वापिस लेना ही पड़ेगा अब बात करते हैं बजट की जब बजट पर बातचीत करने का की बात उठी थी प्रेजिडेंट्स अड्रेस पे बात करने की बात उठी थी तो हमने कहा था विपक्ष ने कहा था हमें किसानों के आदर करने के लिए किसानों के सब्जेक्ट पर अकेला बोलने दीजिए एक साथ हम सब मिलके किसानों के मुद्धे पर बोलेंगे स्पीकर सर ने सरकार से पूछा और सरकार ने कहा नहीं किसानों के मुद्धे पर चर्चा नहीं होगी बजट पर होगी और प्रेसिडेंट्स अड्रेस पर होगी अलग चर्चा किसान के मुद्धे पर नहीं हो सकती तो प्रोटेस में मैं कह रहा हूँ मैं बजेट पे आज यहां टिपनी नहीं करने वाला हूँ मैं आज सिरक किसान के मुद्वे पे बोलूँगा और उसके बाद मैं अपना मूठ चुप कर दूँगा अंत में मैं कहना चाहता हूँ कि जो 200 किसान शहीद हुए उनकी इन लोगों ने उनको इन लोगों ने श्रदान जली नहीं दी मैं सब सामसदों से कहना चाहता हूँ मैं अपने बाशन के बाद दो मिनट शहीदों के लिए मौन रहूंगा आप मेरे साथ खड़े हो जाईए धन्यवार अपने धने लोगों रहा हूँ लोगों इनकी बाद लोगों वाम खचकों ने देए हूँ अपने और रहा हूं मैं अभ़े हाए